दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मिलाप गुप्ता और आप मुझे देख रहे हैं आपके अपने ही YouTube channel English with Milap पर। आज की इस वीडियो में उन सभी बच्चों के सारे भ्रमों को तोड़ दूंगा जो बच्चे ये कहते हैं कि इंग्लिश की शुरुआत एक्चुअली कहां से होनी चाहिए। कभी आप ये वीडियो देखते हैं, कभी आप वो वीडियो देखते हैं, लेकिन आप कंफ्यूज होकर वापस मायूस होकर आ जाते हैं अपने घर और ये सोचते हैं बैठे बैठे कि यार इंग्लिश को सीखना ना लगभग लगभग नामुमकिन है। लेकिन आज की ये वीडियो आपको ये साबित कर देगी कि आप अब तक जो वीडियोस देखते आ रहे थे ना, वो वीडियोस पहली वीडियो नहीं थी। सबसे पहले इंग्लिश की बेसिक वीडियो ना ये ही है और यहीं से ही इंग्लिश को बोलने की शुरुआत की जा सकती है। फर्क नहीं पड़ता आप पढ़े लिखे हैं, फर्क नहीं पड़ता आपको इंग्लिश आती है या नहीं आती, फर्क नहीं पड़ता आपने बचपन में कभी स्कूल किया नहीं किया, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद कम से कम आपको इतना तो पता चल जाएगा कि अगर मुझे अंग्रेजी सीखनी है तो मुझे सबसे पहले इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना पड़ेगा, इस वीडियो को दस बार देखना पड़ेगा, इस वीडियो को समझना होगा, तब आपको पता चलेगा कि ऐसे बनते हैं इंग्लिश के वाक्य, ऐसे इंग्लिश को फ्लुएंट बोला जाता है और इंग्लिश की शुरुआत करने का सही रास्ता इसी वीडियो से होता हुआ गुजरता है। तो सबसे पहले यहां पर लिखा है स्पोकन इंग्लिश क्लास। अब ध्यान से समझने वाली बात है, मैं आपको सिर्फ यह बोलता हूं कि मान लीजिए एक कम्युनिटी है जिसमें 26 लोग रहते हैं। कितने लोग रहते हैं? 26 लोग। एक कहानी के तरीके से समझा दूंगा, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, आपका समय वेस्ट नहीं होगा। कितने लोग रहते हैं? 26 लोग। मैं आपसे ये बोलूं कि अगर इन 26 लोगों को आप पहचान लो, इनके नाम को जान लो, इनसे सही से दोस्ती कर लो, यारी कर लो, तो ये आपकी जिंदगी के कई काम हल कर देंगे, कई काम आसान कर देंगे। ये 26 के 26 लोग आपकी जिंदगी में जो भी परेशानियां है ना, उनको हमेशा के लिए दूर कर देंगे और ये आपकी इंग्लिश को कर देंगे बहुत ज्यादा इंप्रूव। फर्क नहीं पड़ता आप इंटरव्यू दे रहे हैं या फिर आप किसी से बात कर रहे हैं, आपको हेजिटेशन फील होती है। कई बार आप इंग्लिश में कुछ लिख रहे होते हैं, आपकी कलम रुक जाती है, आपको ये डाउट होता है कि जो आप लिख रहे हैं वो सही नहीं है, कहीं मैं मजाक का पात्र ना बन जाऊं। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। इनसे दोस्ती आज मैं करवाऊंगा और बताऊंगा कि यही है इंग्लिश का बेस, शुरुआत यहीं से होगी। सबसे पहले स्पोकन इंग्लिश क्लास में आपको पता होने चाहिए बेसिक्स। अब दोस्तों बेसिक्स क्या है, ध्यान से देखना। ये वर्ड लिखा है अल्फाबेट, इसे बोलते हैं अल्फाबेट। अल्फाबेट्स कितने होते हैं टोटल? हमारे पास होते हैं 26 लेटर्स। जैसे हमारे हिंदी के अंदर आप देख लो, का से लेकर ज्ञा तक, का खा गा जितने भी होते हैं ना, ये हमारे चा छा जा झा आपने सुने होंगे बचपन में, ऐसे ही हमारे इंग्लिश के 26 लेटर्स होते हैं। जैसे हिंदी की वर्णमाला, वैसे ही इंग्लिश की अल्फाबेट। जैसे हिंदी को आप बोल, हिंदी में बोलते हो ना वर्णमाला, आपको पता होगा, अगर आप व्याकरण जानते हैं तो आपको पता है वर्णमाला क्या होती है। वैसे ही इंग्लिश के अंदर होते हैं अल्फाबेट। ये इंग्लिश की वर्णमाला है और इस वर्णमाला में कितने अक्षर हैं? सिर्फ 26। हिंदी में तो बहुत ज्यादा होते हैं, अंग्रेजी में कम है। कितने हैं टोटल? 26 हैं। ठीक है, अब देखिए A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ठीक है, इनमें से ए ई आई ओ यू जो आप ब्लू कलर में देख रहे हैं, ए ई आई ओ यू, बस आपको ये पांच याद रखने हैं, ये पंजा देख रहे हो पंजा, बस सिर्फ आपको इसे याद रखना है, ये है सबसे इंपॉर्टेंट। बाकी के जो व्हाइट कलर में दिख रहे हैं ना आपको, इनको छोड़ दो, भूल जाओ, इनका कोई ज्यादा बड़ा रोल नहीं है। मेन आपको कॉन्सेप्ट समझना है सिर्फ ए ई आई ओ यू का। अब आपका सवाल बनेगा कि सर पांच, बाकी इन इक्कीस का क्या होगा? भाई ये व्हाइट वाले इक्कीस भी तो बचे हैं, इनका क्या होगा? भाई इनका कुछ नहीं होगा, इन्हें बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स। क्या बोलते हैं? कॉन्सोनेंट्स। इनको हिंदी में बोले तो इन्हें बोलते हैं व्यंजन। क्या बोलते हैं? व्यंजन। ठीक है, ये तो हो गए व्यंजन। बट ये जो वाउल है ना, जिनको हम स्वर बोलते हैं, स्वर, और कैसे बोलेंगे वाउल? वाउल, आधा ला और सा, वाउल्स, क्योंकि ज्यादा है ना, कितने हैं? पांच है। एक है तो वाउल, एक है तो वाउल, ठीक है, बट ज्यादा है तो वाउल्स, ठीक है। और इन्हें वॉवेल नहीं बोलना है आपको, बहुत सारे टीचर्स वॉवेल बोलते हैं, गलत बोलते हैं, वो वाउल बोलना है, ठीक है। ए ई आई ओ यू ये होते हैं वाउल्स, ठीक है। कितने? पांच। बस इन पांच, इस पंजे को आपको समझना है, ध्यान से देखना। बाकी इक्कीस जो बचे वो बचे कॉन्सोनेंट्स। हिंदी में इनको व्यंजन और इनको स्वर बोलते हैं। स्वर और व्यंजन की जोड़ी होती है। अब आपको भी पता है हिंदी में स्वर क्या होते हैं। देखो जैसे हमारे हिंदी के अंदर होता है ना, अ आ, आपको बचपन में सिखाया था, ई ई है ना, उ ऊ, छोटा ऊ बड़ा ऊ, इनसे ही मिलकर बनती है मात्रा। आ का डंडा है ना, छोटी ही होती है तो हम इस तरफ घुमा देते हैं, बड़ी ही होती है तो हम इस तरह घुमा देते हैं, छोटा ऊ होता है तो इस तरफ, बड़े ऊ की मात्रा लगानी है तो इस तरफ। ऐसे ही ओ की मात्रा भी होती है, औ की मात्रा भी होती है। ये जो मात्राएं हैं ना, जैसे हिंदी में अगर आपको रामू लिखना है तो आपको रामू लिखने के लिए आप ध्यान से देखना, रामू अगर आपको लिखना है तो आप ऐसे करके रा मा ऊ, रामू। तो यहां पर आपने देखा एक तो रा है और एक मा है, ये दोनों तो आपके हो गए व्यंजन। और रा और मा जो व्यंजन है, और ये जो आ का डंडा और ये जो बड़ू की मात्रा है, ये आ का डंडा और ये बड़ू की मात्रा, ये दोनों क्या है? ये है हमारे स्वर हिंदी के हिसाब से, जिसे मात्राएं बोलते हैं। ऐसा ही इंग्लिश में होता है, सिर्फ ऐसा ही तो इंग्लिश में होता है। तो क्या होता है इंग्लिश के अंदर, जब आपको कुछ लिखना होता है तो आप कॉन्सोनेंट्स और वाउल को मिलाकर क्या बना देते हैं? ये जो लेटर्स है ना आपके लेटर्स, ये लेटर्स हैं सारे, इनको लेटर्स बोलते हैं, अक्षर। इन अक्षर्स को मिलाकर आप एक शब्द बनाते हो, वर्ड। क्या बनाते हो? शब्द, मतलब वर्ड बनाते हो, वर्ड, एक वर्ड बनाते हो। और ये वर्ड कब बनेगा ये भी सुन लो ध्यान से।
बिल्कुल भी इंग्लिश नहीं आती ना, घबराओ मत, ध्यान से देखो। एक वर्ड तब बनेगा जब कॉन्सोनेंट और वाउल को मिलाकर आप एक आवाज, एक आवाज को मतलब स्वर और ध्वनि दोनों को मिलाओगे। ये जो स्वर ध्वनि है ना, इसको और व्यंजन को मिलाकर आप जो शब्द बनाओगे वो शब्द एक अर्थ निकालेगा कोई। जैसे यहां पर आपने रामू हिंदी में लिखा ना, अगर मुझे इंग्लिश में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा? देखो इंग्लिश में लिखूंगा मैं तो लिखूंगा रामू। तो यहां पर आप बड़े ध्यान से देखो, आर और एम ये दोनों तो हमारे कॉन्सोनेंट्स हो गए, व्यंजन है ना। व्हाइट कलर में लिखे हैं तो आर और एम, देखो आर एम ये रहा, ठीक है, और आर ये रहा, ठीक है। लेकिन इसके अलावा आप यहां पर ए और यू देख रहे हो, और ये ए और यू ये दोनों ब्लू कलर में लिखे हैं। इसका मतलब है दोनों को मिलाकर ही कुछ बनेगा, इसके अलावा नहीं बनेगा। और इसीलिए शुरू में मैंने बोला था कि ए ई आई ओ यू का सबसे बड़ा रोल है ये पंजा, याद रख लो, शेर का पंजा, यही काम करेगा पूरी इंग्लिश में, ठीक है। तो ये होती है हमारी मात्राएं, इनके बिना आप कुछ लिख पढ़ नहीं पाओगे, ध्यान रखना, ना बोल पाओगे। तो इनकी मात्राओं का ज्ञान, यानी कि इंग्लिश में इन वाउल्स को समझना बहुत जरूरी है। इन लेटर्स को मिलाकर, इनको मिलाकर आप एक वर्ड बनाते हो, एक शब्द बनाते हो। जब शब्द बन जाए, और ऐसे कई शब्द बन जाते हैं, तो उन शब्दों को सही जगह पर सही तरीके से लगाने से आपका एक वाक्य बनता है, वाक्य बनता है, और वाक्य को इंग्लिश में बोलते हैं सेंटेंस, ठीक है। जब एक वाक्य, जब आप किसी से मिलते हो, बात बात करते हो, तो क्या बोलते हो, और कैसे हो? वो बोलता है मैं ठीक हूं, फिर क्या अपने अपने घर चले जाते हो, बात को आगे बढ़ाते हो ना, यानी कि सेंटेंस पे सेंटेंस, सेंटेंस पे सेंटेंस निकलते हैं। इसका मतलब है जब सेंटेंस ज्यादा हो जाए, सेंटेंसेस हो जाएं, वाक्य ज्यादा हो जाएं, तब आपकी एक स्पीच बन जाती है। अब ये स्पीच आप चाहे 10 घंटे लोगों से बात करो इंग्लिश में, चाहे मंच पे खड़े होकर स्टेज पे आप किसी को स्पीच दे रहे हो, राइट, चाहे कुछ भी करें, लेकिन ये स्पीच तब बनेगी जब आपके सेंटेंसेस ज्यादा होंगे। सेंटेंस बनते हैं हमारे वर्ड से और वर्ड्स बनते हैं लेटर्स से। ये है पूरी सीरीज। लेटर्स आपने देख लिए आज, वर्ड्स कैसे बनते हैं मैंने आपको एग्जाम्पल में बता दिया। अब सेंटेंसेस बनाने के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ग्रामर। अगर वर्ड सिस्टमेटिकली तरीके से लगे होंगे, एक वाक्य का कोई अर्थ निकल रहा होगा, तभी आपको अच्छा और आपको सराहनीय, आपकी इंग्लिश को सराहनीय कहा जाएगा, तारीफ काबिल कहा जाएगा। अब ये तारीफ कब होगी, जब आपको ग्रामर आती होगी। तो ग्रामर के लिए आपको एक ही काम करना है, इस चैनल को फॉलो कर लीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना, ताकि हर वीडियो जो मैं डाल रहा हूं ना, वो आपको ना कहीं ना कहीं आपको हेल्प करे, ठीक है। वेल, अब सेंटेंसेस जब बनाने सीख जाओगे तो आपको बोलनी इंग्लिश अपने आप आ जाएगी। और शुरुआत कहां से होगी? इनसे। इसीलिए बोला था स्पोकन इंग्लिश क्लास के बेसिक्स अगर आप अपने आपने आज समझ लिए तो आप इंग्लिश बोलने की शुरुआत तो आज से ही कर सकते हो। और इनका याद रखना, ये होते हैं हमारे वाउल्स। अब मैं आपको यहां पर एग्जाम्पल से ये बताऊंगा कि लेटर्स से वर्ड्स जब आप बनाते हो तो ये वर्ड्स कैसे बनते हैं और वो कौन से सबसे जरूरी वर्ड्स हैं जो आपको सबसे पहले याद कर लेने चाहिए। आज ही इस वीडियो को देखते ही आपको वो वर्ड्स याद करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि इनके बिना इंग्लिश बोली ही नहीं जाती, इनके बिना तो बोली ही नहीं जाती। और वो वर्ड्स हैं आपके सामने ये रहे। अगर आपने ये वर्ड्स इग्नोर कर दिया आज इस वीडियो को देखने पर तो आप इंग्लिश कभी नहीं बोल सकते। अगर आप सोचो कि सर हम इन्हें जिंदगी भर नहीं बोलेंगे लेकिन हम इंग्लिश बोल के दिखाएंगे आपको, तो मैं चैलेंज करता हूं आप कभी जिंदगी में इंग्लिश नहीं बोल सकते। <laughs> यही तो इंग्लिश है, यही तो ग्रामर है और यही है सब्जेक्ट्स जिनके बिना आप कुछ बोल ही नहीं पाओगे। आपका, आपकी तूती तब बजेगी मार्केट में जब आप इनको बोलोगे, क्योंकि यही है सब्जेक्ट्स। किसी से बात करोगे तो मैं नहीं बोलोगे, मैं, तुम, वह, उसका, हमारा, ये सब नहीं बोलोगे, ये बोलोगे। और इनको बोलने के लिए आपको पहले इन्हें याद करना पड़ेगा। ये देखो, अब आप एक एक शब्द को देख लो, जितने भी हैं ये इंग्लिश में क्या है, शब्द यानी कि वर्ड्स। देखो एम में एम भी है, एम क्या है हमारा कॉन्सोनेंट है, लेकिन ए क्या है, वाउल है। सारा सी वी सी वी का खेल है, ध्यान से देखो। एच और वी हमारा क्या है, ये हमारा कॉन्सोनेंट है, बट ए और ई क्या है, ए और ई हमारा वाउल है। देखो हर एक वर्ड में आई है, नहीं तो ए है, नहीं तो ई है, नहीं तो ओ है, नहीं तो यू है, है ना। वही तो कहा था पूरी ग्रामर इससे बनेगी। अब देखो यहां पर सब्जेक्ट्स क्या है। आई, इसे पढ़ते हैं आई, क्या पढ़ते हैं, आई, और आई का मतलब होता है मैं। ऐसे ही वह के लिए ही लड़का हो तो, अगर वह किसी लड़की के लिए बात करो तो शी। इट लगता है निर्जीव वस्तु के लिए और इसका मतलब होता है यह। और ऐसे ही किसी एक का नाम, जैसे एक राम, मोनू, दीपिका, चरणदीप, कोई एक नाम, ठीक है। ऐसे केस में यू, इसका मतलब हिंदी में होता है तुम, तुमको बोलना है यू। हम ज्यादा लोग होते हैं तब बोलते हैं वी। जब ज्यादा लोग होते हैं ना हम, जैसे मैं बोलूं मेरे साथ दो तीन और खड़े हैं, मैं बोल रहा हूं हम आपको आज पढ़ाएंगे, तीन चार टीचर हैं हम, तो हम बोलेंगे वी, वी हम, ठीक है। ऐसे ही दे, ज्यादा लोग वहां खड़े हैं तो मैं बोलूंगा भाई वो लोग ना नाराज हैं बहुत, दे आर अपसेट, तो दे, वे लोग, ज्यादा लोग के लिए। तो आपने देखा वी और दे है ना, ये ज्यादा होते हैं। अब आप देखो इनका मतलब भी लिखा हुआ है यहां पर, यहां पर लिखा है प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। पूरी ग्रामर क्या है, वर्तमान, भूतकाल और भविष्यकाल है। आपका जो बचपन निकल गया, गुजर गया, वो था आपका अतीत, आपका पास्ट।
इस वीडियो को आप देख रहे हो, अभी हम दोनों आपस में बातें कर रहे हैं, आप इस वीडियो को समझ रहे हो, अपनी आंखों से अभी लाइव मुझको देख पा रहे हो, ये है प्रेजेंट। लेकिन ध्यान से अगर सोचो तो ये वीडियो रिकॉर्ड बहुत पहले हो गई है, आप तो रिकॉर्डिंग देख रहे हो, यानी कि ये पास्ट वीडियो देख रहे हो आप, बट देख रहे हो अपनी नजरों से तो ये प्रेजेंट है, पास्ट है। बट क्या आपको पता है इसके बाद मैं कौन सी वीडियो लाऊंगा? वो वीडियो अभी तो नहीं बनाई मैंने, ना आपने देखी है, वो है आपका फ्यूचर यानी कि भविष्य। इसीलिए इंसान प्रेजेंट में है, जो पीछे छोड़ गया वो पास्ट है, और जो आगे रोज सुबह उठोगे, एक नई सुबह आपके सामने होगी, नए नए काम करोगे, वो फ्यूचर। इनके लिए ये शब्द, इनके लिए ये अक्षर, अगर आप इन अक्षरों से मिले इन शब्दों को पढ़ लो, समझ लो, तो आपकी इंग्लिश निकलनी शुरू हो जाएगी। तो प्रेजेंट के लिए अगर बात करनी है अभी के लिए तो इनको यूज करो। अगर पास्ट की कोई बात करनी है तो दोस्तों इन दोनों को यूज करो। और अगर फ्यूचर की कोई बात करनी है तो ध्यान से सुनना, शैल का यूज अभी मत करना, शैल का यूज अभी नहीं हो रहा है, ये as a modal verb use होता है। फिलहाल आप विल से काम चला लेना, विल का यूज करना। और मैं इन सबको अभी आपको करके भी दिखाऊंगा एग्जाम्पल के रूप में, ठीक है। यहां पर इनको एम हैव किसके साथ क्या लगता है ध्यान से देखो, आई के साथ प्रेजेंट में एम और हैव में से एक आएगा, वो देखना पड़ेगा आप क्या बोल रहे हो। ऐसे ही आई के साथ पास्ट में वॉज हैड, फ्यूचर में विल सबके साथ है, और इनके साथ इस तरह से सिस्टमेटिकली आप देख लो, पढ़ लो, और आने वाली वीडियोस देखते रहना, आपको सब समझ में आ जाएगा। अब मैं एग्जांपल दिखाता हूं कैसे ये लगते हैं, कैसे आप पता लगाते हो, कैसे यूज होते हैं। आपके सामने है, देखिए एग्जांपल्स, ठीक है। सबसे पहले यहां देखो लिखा है मैं एक विद्यार्थी हूं, ठीक है। मैं की इंग्लिश क्या होती है अभी सिखाया था, आई, मैं। अब विद्यार्थी मतलब एक स्टूडेंट, मैं अगर हूं कुछ, मैं अगर टीचर हूं तो कितने हूं, चार पांच टीचर हूं, एक ही तो हूं, तो लिखा है आ स्टूडेंट, एक ही विद्यार्थी, है ना। अब आई के साथ यहां पे लगा हुआ है हूं, हूं के केस में हमारे पास दो ऑप्शन है आई के साथ, एक तो एम है, मुझे सोचना होगा ये, और एक हैव है। हैव का यूज कैसे होता है? हैव का यूज ऐसे होता है जैसे कोई चीज मेरे पास है, जैसे मैं बोलूं मेरे पास ये पेन है, मेरे पास ये माइक है, मेरे पास ये शर्ट है, तो जो चीज हमारे पास होती है तब होता है आई हैव. तब आप बोलोगे, जैसे आपको बोलना है मेरे पास एक कार है तो आप बोलोगे आई हैव अ कार, मेरे पास एक घर है आई हैव अ हाउस. लेकिन अगर अपने ही बारे में बोलना है तो आप बोलोगे यार I am Milap. आपका नाम रुचिका है, आप, आप मेरी ये वीडियो देख रहे हो तो आप किसी को बोलोगे मैं रुचिका हूं, तो आप बोलोगे I am Ruchika, I am Deepika, I am Pallavi, इस तरह से बोलोगे। लेकिन अगर आपको बोलना है मैं, मेरे पास एक, मेरे पास चूड़ियां हैं, तो आप बोलोगे आई हैव बैंगल्स, इस तरह से आप इंग्लिश बोलते हो। यहां पर लिखा है मैं एक विद्यार्थी हूं, मेरे पास क्या है वो तो नहीं बोला, हैव नहीं आएगा, I am a student sentence बन गया। ऐसे ही यहां पर लिखा है तुम, तुम के लिए मैंने यहां पे लगाया है यू, यू ही तो लगता है। अब एक विद्यार्थी हो, अब तुम एक विद्यार्थी हो तो तुम के साथ यू के साथ फिर थोड़ी ना एम और हैव लगाओगे, आपको देखना पड़ेगा हो लगा है प्रेजेंट में, तो यू के साथ आपके पास ऑप्शन होता है आर और हैव।
ठीक है। अब पास है तो बोल नहीं रहे तो हैव तो लगेगा नहीं, तो लगेगा you are. You are a student, तुम एक स्टूडेंट हो। लेकिन अब जरा ध्यान से देखना, मैंने बोला था ना वी और दे ये ज्यादा लोगों के लिए होता है। वी मतलब मैं या मेरे साथ दो तीन लोग और खड़े हो, टीचर्स खड़े हो, हम तो मैं बोलूंगा हम, ठीक है। तो वी के लिए हम क्या करते हैं, यहां पर पहली बात तो वी ज्यादा होता है तो स्टूडेंट में एस लगा हुआ है, अब आ नहीं आएगा, आ मतलब होता है एक, एक स्टूडेंट की बात नहीं हो रही, हम विद्यार्थी हैं ज्यादा हैं तो हम के लिए स्टूडेंट्स, ये बात याद रखना, तो we students, यहां तक पहुंच गए। अब लगाए हैं, अब ऐसा तो नहीं बोल रहे ना हमारे पास घर है, हमारे पास, पास तो नहीं आ रहा, तो यानी कि वी के साथ हम हैं में या तो हम आर लगाएंगे या फिर हैव लगाएंगे। पास आ नहीं रहा तो have cut जाएगा, वी आर स्टूडेंट्स हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही दे के साथ आर लगेगा या हैव लगेगा, ये आपको सोचना होता है। हैव लगेगा नहीं क्योंकि यहाँ पे ये तो बोल नहीं रहे कि उनके पास पैसे हैं या उनके पास बहुत अच्छे घर हैं, कुछ तो ऐसे नहीं बोल रहे, बस ये बोल रहे हैं वे विद्यार्थी हैं, तो दे के साथ फिर आर, दे आर स्टूडेंट्स, और ज्यादा है इसलिए स्टूडेंट्स लगाए। आ स्टूडेंट तब आएगा जब एक हो, ज्यादा है तो स्टूडेंट्स, ठीक है। अब देखो फिर आया ना आ स्टूडेंट, क्यों आया आ स्टूडेंट? क्योंकि बात हो रही है सिर्फ एक ही लड़के की या एक शी लड़की की। प्रेजेंट के तो एग्जांपल देख लिया, अगर प्रेजेंट है तो आपके पास ऑप्शन क्या क्या होंगे, ही इज हो सकता है या ही हैज हो सकता है, ये सब प्रेजेंट में है पीछे टेबल में। शी के साथ भी इज या हैज हो सकता है। तो मेरे को क्या लगाना है, मैं क्या बोल रहा हूं, वह विद्यार्थी है, मैं ये थोड़ी बोल रहा हूं उसके पास पैसे हैं, उसके पास एक बहुत अच्छी कार है, उसके पास एक बहुत अच्छा घर है, उसके पास किताबें हैं, उसके पास पढ़ने के लिए बहुत सारा सामान है, पास तो बोल ही नहीं रहा, मैं सिर्फ बोल रहा हूं वह विद्यार्थी है, इसी की बात कर रहा हूं, तो ही के साथ इज, ये नहीं आएगा, ही इज अ स्टूडेंट। अगर लड़की है तो शी इज अ स्टूडेंट, ठीक है। लेकिन अगर आप सोच के देखो, मुझे बोलना होता वह विद्यार्थी थी, वह विद्यार्थी सॉरी था, लड़का है ना ये, वह विद्यार्थी था, और इसे बोलना होता वह विद्यार्थी थी, तो था और थी के लिए मेरे पास क्या ऑप्शन है, ही के साथ एक तो वॉज का ऑप्शन है, आप देखना पीछे टेबल पे, या फिर हैड है। हैड आएगा नहीं, पास की बात हो नहीं रही कि उसके पास ये था उसके पास वो था, सिर्फ वह थी, वह था तो ही वॉज अ स्टूडेंट। ऐसे ही शी के साथ भी हमारे पास ऑप्शन दो हैं, वॉज है या हैड है, तो मैं बोला शी वॉज अ स्टूडेंट। इसीलिए ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज्यादा आप लोगों के लिए जरूरी है। अब सबसे लास्ट वाला देखिए, इससे आपको हंसी भी आएगी थोड़ी सी। लिखा है यह विद्यार्थी है। दोस्तों यह विद्यार्थी है, इट का यूज, इट की जो हिंदी होती है वो होती है यह है, बट इट लगता है निर्जीव के साथ, लेकिन आजकल लोग इंग्लिश के अंदर इट का यूज सजीव और निर्जीव दोनों के लिए कर लेते हैं। तो यहां पर आप बोल सकते हो यह विद्यार्थी है, तो आप बोलेंगे it is a student, it is a student, यह विद्यार्थी है बोल सकते हो। वैसे यहां पर आप दिस का यूज भी कर सकते हैं, सजीव के लिए, जिंदा के लिए दिस का यूज करना ज्यादा बेटर रहता है। तो दिस इज अ स्टूडेंट बोलेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, इट इज अ स्टूडेंट भी आप बोल सकते हो। तो यहां पर आपने देखा कितना आसान है इंग्लिश को सीखना, बस आपको सिस्टमेटिकली तरीके से इनको समझना आ जाए, बस इतना आप कर लो। आज की इस क्लास के अंदर आपको english ke basics मैंने बता दिए हैं। मैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगा जो इससे भी इंटरेस्टिंग होगी और आपको और हेल्प करेगी। और यहाँ पर हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे तो ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो सीरीज में पड़ी हैं जो आपका इंतजार कर रही हैं। जाइए और देखिए यूट्यूब चैनल पे, यूट्यूब चैनल का नाम है English With Milap, और जाइए सर्च कीजिए और देखिए कितनी वीडियोस आपका वेट कर रही हैं जिसमें बिल्कुल का खा से आपको इंग्लिश बोलना सिखा रहा हूं मैं। फटाफट जाकर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और किसी भी वीडियो को मिस मत कीजिए। आप देखेंगे कि आप बहुत जल्द 15 से 20 दिन के अंदर आप इंग्लिश को बोलना भी शुरू कर देंगे। साथ ही आपको एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहता हूं दोस्तों कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये चाहते हैं कि वो मेरी पर्सनल क्लासेस में आए, मेरे साथ पढ़ें। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हमारा ऐप ऑल इंडिया लॉन्च हो चुका है जो कि प्ले स्टोर पे है, English With Milap के नाम से। ये जो कोर्स है हमारा, इसका नाम है Zero to Hero Level Course. मतलब अगर आपको कुछ भी नहीं आता ना, लिखा है ना देखो यहां पर, जिन्हें कुछ नहीं आता वो आज से ही सीखेंगे। और बिल्कुल का खा गा से सिखा रहा हूं, हिंदी से अंग्रेजी बनाना, अंग्रेजी की मात्राओं का ज्ञान, अंग्रेजी में नाम लिखना, अंग्रेजी पढ़ना लिखना बोलना, और ये सब सब कंप्लीट हो जाएगा जब आप इस लायक हो जाओगे कि आप वर्ड्स बनाने लग जाओ। उसके बाद सेंटेंस कैसे बनाओगे, वाक्य कैसे बनाओगे, पूरी complete grammar, simple sentences, tenses, active passive, direct indirect, article, preposition, structure, जो बड़े बड़े टीचर्स पढ़ाते रहते हैं ना, ये चुटकियों पे होंगे आपके। ये सब आपकी पॉकेट में डाल दूंगा सिर्फ 3 से 4 महीने के अंदर। मैंने यहाँ पर पूरे इंडिया के अंदर ये हल्ला मचाया हुआ है, 3 से 4 महीने में रिजल्ट ले लो गारंटी के साथ। जो कोर्स 2000 5000 का हुआ करता था वो कोर्स आज सिर्फ 999 रुपए का है। DIWALI OFFER चल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पर। LIVE CLASSES की बात करें, डेली LIVE CLASSES चल रही हैं 7 से 8 में शाम को और 9 से 10 में। तो आप डेली LIVE CLASSES के अंदर मुझसे खुद अच्छे से पढ़ेंगे, नोट्स बनाएंगे और जो भी LIVE CLASS आप लेते हो ना वो नेक्स्ट डे सुबह 8 बजे रिकॉर्ड होके आपके ऐप में पड़ जाती है। और इसकी वैलिडिटी 1 साल दे रखी है मैंने। कोर्स तो 3 से 4 महीने में मैं आपको करवा ही दूंगा, वैलिडिटी 1 साल, यानी कि कोई भी वीडियो ना समझ आ रही हो, आप 4-6 महीने बाद कोर्स भूल गए हो, कुछ देखना हो, तो ये 1 साल तक ऐप आपका गुलाम बन के रहेगा। मैं तो हूं ही आपका टीचर। जब भी इस ऐप के अंदर कोई बात करनी हो, कुछ हो, आप मैसेज कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा पर्सनल नंबर है, इस नंबर पे nine two zero five seven double eight one three nine, इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप जानकारी भी ले सकते हैं। व्हाट्सएप पे मैसेज जैसे ही आप इस पे करते हैं तुरंत आपको ऐप का लिंक मिल जाता है, ऐप को वहीं से डाउनलोड करके और कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और अगर आप व्हाट्सएप नहीं चलाते तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, इस कोर्स का लिंक है, क्लिक करिए, सीधा कोर्स में इनरोल कर लीजिए। मैं डायरेक्ट मिलता हूं आपको इस क्लास के अंदर। फिलहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को एक लाइक देके जरूर बताइएगा, मेरे उत्साह को बढ़ाने का काम आपको करना है। साथ ही हमारे चैनल पे पहली बार आए, चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर लेना, ताकि जो भी वीडियो मैं यूट्यूब पे डालूं यूट्यूब उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम से दे दे। मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.